और सरकार ने तो हमेशा कहा है कि हम अपराध न हो ऐसी स्थिति बनाना चाहते हैं, और अगर अपराध होते हैं तो अपराधी बख्शे नहीं जाए। और चाहे घटना lakhisarai की हो, सीतामढ़ी की हो, चाहे बिहार के किसी भाग की हो,
नमस्कार, आप देख रहे हैं citypostlive और मैं हूं आपके साथ हर्षिता प्रताप सिंह। बिहार में लगातार बढ़ते आपराधिक मामलों को लेकर नीतीश सरकार सवालों के घेरे में है, जिसको लेकर आज बिहार सरकार में वित्त मंत्री vijaychaudhry सफाई पेश करते नजर आए। उन्होंने कहा कि अगर राज्य में अपराध बढ़ रहे हैं तो उसकी कार्रवाई की जाएगी, जो अपराधी हैं उन्हें छोड़ा नहीं जाएगा, जांच की जाएगी, कार्रवाई की जाएगी और अपराधियों को उनकी सजा मिलकर ही रहेगी। साथ ही आज जिलाधिकारी की गाड़ी की सड़क दुर्घटना को लेकर भी वित्त मंत्री vijaychaudhry ने कहा कि ये मामला दुर्घटना का है, लेकिन फिर भी ये दुर्घटना किस तरीके से हुई है इसकी जांच भी पूर्ण तरीके से कराई जाएगी। क्या कुछ कहते नजर आए हैं vijaychaudhry, हम आपको पहले सुनाते हैं।
के परिप्रेक्ष्य में वो ऐसा बोल रहे हैं या हाल की घटनाओं के कारण वो ऐसा बोल रहे हैं। इस हाल की घटना या इस हाल का समय चाहे जितना दिन आप निर्धारित कर लीजिए, उसके पहले बीजेपी के लोग सरकार के शासन व्यवस्था की तारीफ कर रहे थे क्या? हाल के समय से पीछे वो सरकार के को अच्छा कर रहे थे, सरकार के विधि व्यवस्था की प्रशंसा कर रहे थे क्या? और सरकार ने तो हमेशा कहा है कि हम अपराध न हो ऐसी स्थिति बनाना चाहते हैं, और अगर अपराध होते हैं तो अपराधी बख्शे नहीं जाए। और चाहे घटना lakhisarai की हो, सीतामढ़ी की हो, चाहे बिहार के किसी भाग की हो, कोई अगर अपराध करता है तो अपराधी को कानून के हवाले निश्चित रूप से किया जाएगा। ये सरकार ने घोषणा कर रखी है और इस पे पूरी तरीके से अमल चल रहा है। जिम्मेदारी को न सिर्फ उठाया बल्कि उसको पूरा करके पूरे देश को रास्ता दिखाया है। और अब तो उसके अगले कदम के रूप में जो उसके आंकड़े आए, और चाहे अनुसूचित जाति जनजाति की बात हो, अति पिछड़े पिछड़े वर्ग के बात हो, या सामान्य वर्ग में जो गरीब परिवार है उनकी बात हो, सबों की पहचान की गई है और ये आंकड़े प्रामाणिक हैं, ये भी कई चीजों से अब तक स्पष्ट हो चुका है। अब उसके अगले कदम के रूप में जो उनका आरक्षण का दायरा बढ़ा है, अब सरकार जैसा कि मुख्यमंत्री ने घोषणा कर रखी है कि हर जात के गरीब लोगों की पहचान हुई है, कोई वर्ग इससे छूटा हुआ नहीं है। हर जात के, चाहे ऊंची जात के लोग हों, पिछड़ी जात के लोग हों या अल्पसंख्यक समाज के लोग हों, उसमें से भी जो गरीब लोग हैं उनको और उनके परिवारों को चिन्हित किया गया है और उनके भी आर्थिक उत्थान की योजना बनाई जाएगी, जैसा कि मुख्यमंत्री ने बराबर स्वयं कहा है, सदन में भी कहा था। तो अब अगले कदम उस तरफ बढ़ेंगे और आज महामहिम ने स्वीकृति दे दी है। यह सभी के लिए प्रसन्नता की बात है और खास तौर से बिहार के गरीबों को खुशी होगी कि मुख्यमंत्री nitishkumar ने जो उनकी सही संख्या पहचान कर और सही प्रतिशत का निर्धारण कर उनके फायदे के लिए जिस चीज की कल्पना की थी वह अब पूर्ण रूप से साकार होगा।
रौंदा गए हैं, जिसमें से तीन लोगों की स्पॉट डेथ है। जिला कहा जा रहा है कि जिलाधिकारी उस गाड़ी में बैठे हुए थे। मधेपुरा की घटना है, मधुबनी।
ये तो आप आप ही लोग स्वयं बता रहे हैं कि ये दुर्घटना है, एक्सीडेंट। तो इसलिए एक्सीडेंट हुई है तो पीड़ित परिवारों को जो सरकारी प्रावधान है उसके तहत निश्चित रूप से उनको मदद करने की व्यवस्था की जाएगी और दुर्घटना नहीं हो इसके लिए सबों को सचेत रहना चाहिए, चाहे वो सामान्य नागरिक हैं हो या अधिकारी हो।
आपने सुना vijaychaudhry को कहते नजर आए कि जो भी अपराधी हैं उन्हें छोड़ा नहीं जाएगा, सब पर कार्रवाई की जाएगी और अपराधियों को उनका दंड अवश्य मिलेगा। साथ ही जो आरक्षण बढ़ाने को लेकर बिल पास कराया गया था पहले विधानसभा फिर विधान परिषद से, उसे आज राज्यपाल की स्वीकृति मिल गई है। उसको लेकर भी vijaychaudhry ने कहा कि अब इस बिल को महामहिम की स्वीकृति मिल गई है, इससे न केवल बिहार सरकार बल्कि बिहार की पूरी जनता को खुश होना चाहिए। अब हम लोग बिहार की जनता के लिए काम कर सकेंगे, उन्हें उनका हक दिला पाएंगे। vijaychaudhry कहते नजर आए कि ये एक बहुत ही खुशी की बात है बिहार की जनता के लिए कि राज्यपाल की स्वीकृति आज इस बिल को मिल पाई है। अब हम उनके आबादी के हिसाब से, लोगों की आबादी के हिसाब से उनके लिए काम करवा पाएंगे और उन्हें उन्हा, उनका हक दिला पाएंगे। क्या कुछ कहते नजर आए बिहार सरकार के वित्त मंत्री vijaychaudhry, हमने आपको सुनाया। फिलहाल इस खबर में इतना ही। आप आगे की खबरों के लिए देखते रहिए citypostlive. इस वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। धन्यवाद।